Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम जुनैद है। तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं, एप्पल ने अपना iOS 16.1 stable version यहाँ पे रिलीज़ कर दिया है। जो भी iOS 16 supported devices हैं उनमें आप बहुत ही ईजिली इसे डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। बात करते हैं अभी इसके साइज़ के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास आईफोन 12 प्रो है, जिसमें आपको इसका अपडेटिंग साइज़ 5.14 GB का देखने को मिल जाता है। अगर आप एक स्टेबल वर्जन पे चल रहे हैं iOS 16 के, तो आपको ये जो है अपडेट का साइज़ आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा, एक से डेढ़ जी बी तक का देखने को मिल जाएगा। और अगर आप जो है बीटा वर्जन पे चल रहे हैं तो आपको स्टेबल वर्जन पे आने के लिए पहले तो बीटा प्रोफाइल डिलीट करनी होगी, उसके बाद ही आप स्टेबल वर्जन पे आ सकते हैं। और जो है यहाँ पे अगर आप बीटा वर्जन पे चल रहे थे तो आपको यहाँ पे जो है इसका अपडेट साइज़ काफ़ी बड़ा देखने को मिल जाएगा, जैसा कि मेरे आईफोन 12 प्रो में है। दोस्तों अभी बताए थे यहाँ पे अपडेट से पहले जो हमारे आईफोन 12 प्रो का अवेलेबल साइज़ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 47.17 यहाँ पे जीबी आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बात करते हैं iOS version के बारे में, तो ये हमारा iOS 16.1 beta version पे चल रहा था, जिससे मैंने यहाँ पे अभी iOS 16.1 stable version download किया अपने आईफोन 12 प्रो में। यहाँ पे मॉडम फर्मवेयर की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉडम फर्मवेयर हमारा 3.07.00 है। अपडेट के बाद यहाँ पे देखेंगे कि हमारे मॉडम फर्मवेयर में क्या चेंजेस आए हैं और क्या हमारे अपडेट साइज़ में यहाँ पे चेंजेस आए हैं। दोस्तों यहाँ पे दिखा देते हैं आपको कि अपडेट के बाद हमारे जो है अबाउट सेक्शन में क्या क्या चेंजेस आए हैं। तो यहाँ पे अबाउट में चले जाते हैं सेटिंग्स में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो iOS version है यहाँ पे इसका बिल्ड नंबर आप देख सकते हैं टू ज़ीरो बी एट टू यहाँ पे हो चुका है, जो कि 16.1 है। इसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं अवेलेबल स्पेस के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो अवेलेबल स्पेस है 56.42 GB हो गया। यहाँ पे स्लाइटली जो है थोड़ा बढ़ गया है हमारा जो साइज़ है स्टोरेज। और यहाँ पे बात कर लेते हैं मॉडम फर्मवेयर के बारे में, तो मॉडम फर्मवेयर हमारा सेम टू सेम है यहाँ पे 3.07.00। तो यहाँ पे मॉडम फर्मवेयर में कोई भी चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी चेंजेस थे मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखा दिया है। दोस्तों अभी बात करते हैं कि एप्पल ने अपने iOS 16.1 stable version में क्या-क्या न्यू चेंजेस लेकर के आया है और क्या-क्या नए फीचर लेकर के आया है। तो सबसे पहले फीचर की बात करते हैं, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा यहाँ पे एप्पल ने अपनी लॉक स्क्रीन को रीडिज़ाइन किया है। आप अपने लॉक स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप अलग-अलग तरह से यहाँ पे वॉलपेपर चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे आप कस्टमाइज़ के ऑप्शन में जा कर के अपनी लॉक स्क्रीन को अलग रख सकते हैं और जो है होम स्क्रीन को अलग भी रख सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें आपको पहले से पता होगा, लेकिन एप्पल ने यहाँ पे कुछ चीज़ें रीडिज़ाइन की हैं। यहाँ पे आप होम स्क्रीन में जाते हैं तो यहाँ पे आप जो है अलग-अलग कलर यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, फ़ोटोज़ चूज़ कर सकते हैं और जो है सेम इमेज भी चूज़ कर सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पे ब्लर हटा भी सकते हैं और ब्लर लगा भी सकते हैं। और यहाँ पे आप सेटिंग्स में जा कर के वॉलपेपर अगर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ भी एप्पल ने कुछ नई चीज़ें दे के रखी हुई हैं। वॉलपेपर में चले जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आप जो है करंट जो आपका वॉलपेपर लगा हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे लगा हुआ है। आप दूसरा यहाँ पे सेट करना चाहते हो तो यहाँ से आप डायरेक्टली सेटिंग्स में जा कर के सेट एज करंट वॉलपेपर कर सकते हैं। या फिर जो है यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, आप नया वॉलपेपर यहाँ से ऐड भी कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्पल ने बहुत ही अच्छा एनिमेशन भी यहाँ पे दे के रखा हुआ है, जिससे जिन लोगों को मालूम नहीं है कि हम यहाँ पे अपने वॉलपेपर्स को कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कैसे चेंज कर सकते हैं, वो यहाँ पे देख करके समझ जाएंगे। तो बहुत ही अच्छा फीचर है ये, ये कुछ ज़्यादा नया नहीं है, ये आप लोग काफ़ी टाइम से देखते चले आ रहे हैं। तो एप्पल ने यहाँ पे इसे रीडिज़ाइन किया है थोड़ा सा, कुछ छोटे मोटे चेंजेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे वॉलपेपर से रिलेटेड। बात करते हैं अपने दूसरे फीचर के बारे में। यहाँ पे कह सकते हैं ये एप्पल ने फिर से लेकर के आया या फिर जो है नया फीचर ही बोल सकते हैं। तो फिर यहाँ पे अगर आप जो है एक आईफोन XR use करते थे या फिर जो है आईफोन 11 यूज़ करते थे या आईफोन 13 मिनी यूज़ करते थे, तो उसमें से एप्पल ने यहाँ पे अपने आईफोन्स की बैटरी परसेंटेज का जो यहाँ पे लोगो में आता था परसेंटेज, उसे हटा दिया था, जिससे आप लोगों को बहुत ही परेशानी हो रही थी। आपको बार बार कंट्रोल सेंटर डाउन करके यहाँ पे बैटरी परसेंटेज देखना पड़ रहा था। लेकिन आप लोगों के लिए अब गुड न्यूज़ है, अगर आप आईफोन XR user हैं या फिर आईफोन 11 यूज़र हैं तो उनके लिए यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आ चुका है। मैं चलिए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसके लिए मैं सेटिंग्स में चला जाता हूँ। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको बैटरी सर्च कर लेना है। बैटरी पे आप जो है टैप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपको आ गए हैं। पहले यहाँ पे जो है आपको सिर्फ लो पावर मोड का ऑप्शन देखने को मिल रहा था, अब यहाँ से आप जो है बैटरी परसेंटेज को भी टर्न ऑन कर सकते हैं। आप टर्न ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज हमारी आ चुकी है बैटरी के लोगों में ही। और यहाँ पे पहले जो है एप्पल ने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की थी कि यहाँ पे आपका बैटरी परसेंटेज 45 या 54% दिखता था, लेकिन यहाँ पे जो बैटरी का आइकन था ये आपको जो है पूरा 100% फुल ही दिखाता था। लेकिन यहाँ पे जो है आपके नंबर सिर्फ कम होते थे, बैटरी के आइकन से ये बैटरी कम नहीं होती थी। लेकिन एप्पल ने यहाँ पे इसे भी चेंज कर दिया है। अब iOS 16.1 में आपको यहाँ पे बैटरी का आइकन भी कम होता हुआ दिखेगा। जैसे जैसे आपकी बैटरी कम होती जाएगी वैसे वैसे यहाँ से ये जो वाइट वाला हिस्सा है आपको कम होता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। मुझे नहीं पता क्यों एप्पल ने ये बेवकूफ़ी की थी कि जो है इसे चेंज नहीं किया था, लेकिन चलो देर से ही अकल तो आई एप्पल को। दोस्तों अभी आ जाते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो एप्पल ने यहाँ पे अपने आईफोन में फोकस से रिलेटेड थोड़ा रीडिज़ाइन किया है। यहाँ पे आप फोकस के एप्लीकेशन पे चले जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आप काफ़ी चीज़ें सेट कर सकते हैं, पर्सनल, स्लीप, वर्क जो भी। और आपने अगर सेटअप नहीं किया है तो आप यहाँ से सेटअप आपको दिखाएगा, आप यहाँ से सेटअप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे पर्सनल जो है सेटअप कर लिया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल फोकस पे यहाँ पे जिन लोगों को मैंने नोटिफिकेशन अलाउ किया है वो लोग यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। जिस एप्लीकेशन को मैंने अलाउ किया है कि जिसका नोटिफिकेशन मेरे लिए इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इससे क्या होगा, आप जो है फोकस मोड को अगर पर्सनल मोड पे डालते हैं तो आपके जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन हैं, इंपॉर्टेंट कॉल हैं, वो आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको जो है कोई भी कॉल या मैसेजेस नहीं लेना है तो आप यहाँ से उसे सेटअप कर सकते हैं। आप अगर जो है नया सेटअप करना चाहते हैं तो सेटअप के ऑप्शन पे जा करके आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्पल ने एक नया यहाँ पे वॉलपेपर ऐड कर दिया है सेटअप से रिलेटेड, कि आपको जो है ये वर्क का इन्वायरमेंट यहाँ पे दिखाएगा कि आप क्या वर्क कर रहे हैं, क्या जो है सेटअप करने जा रहे हैं। इसमें पहले जो है आपको यहाँ पे एक सिंपल सा आइकन देखने को मिलता था इस टाइप का, लेकिन अब एप्पल ने यहाँ पे एक वॉलपेपर ऐड कर दिया है, जिससे आपको थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाएगा कि मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क कर रहे हैं तो आप फोकस मोड का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप फोकस मोड पे अलग अलग कस्टमाइजेशन करके आप अपने आप को जो है बिज़ी रख सकते हैं। आप जो है यहाँ पे आपका जो बार बार नोटिफिकेशंस आते हैं, जो भी कॉल्स आते हैं, वो आपको यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं करेंगे। आप अच्छे से फोकस कर पाएंगे अपने वर्क पे। दोस्तों यहाँ पे एप्पल ने एक और चेंजेस किया अपने iOS 16.1 में आईफोन 14 प्रो के लिए, जिसमें आपको यहाँ पे डायनेमिक आइलैंड देखने को मिल जाता है। तो आप जब भी यहाँ पे रीचेबिलिटी का यूज़ करते थे तो आपका जो डायनेमिक आइलैंड है वो यहाँ पे आपको नीचे देखने को नहीं मिलता था। जैसा कि मैं अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे रीचेबिलिटी ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे डायनेमिक आइलैंड नहीं आता था आईफोन 14 प्रो में। तो एप्पल ने उसे भी चेंज कर दिया। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डायनेमिक आइलैंड है, अगर आप एक हाथ से यूज़ करना चाहते हैं तो आप रीचेबिलिटी से की हेल्प से आप नीचे करेंगे तो आपका जो डायनेमिक आइलैंड है वो भी यहाँ पे पोजीशन जो है आ जाएगी, रीचेबिलिटी में आप इसे यूज़ कर पाएंगे बहुत ही ईजिली। तो ये एक अच्छा फीचर है उन लोगों के लिए जिनके पास आईफोन 14 प्रो है, जो यूज़ करते हैं उनके लिए ये रीचेबिलिटी में एक चेंजेस नया देखने को मिल जाएगा iOS 16.1 में। अभी बात करते हैं यहाँ पे दूसरे फीचर के बारे में जो कि एप्पल ने यहाँ पे अपने iOS 16.1 में लेकर के आया है, वो है लाइव एक्टिविटीज़ से रिलेटेड। तो दोस्तों ये लाइव एक्टिविटीज़ क्या होती है, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। यहाँ पे आप जो है अगर टाइमर वगैरह का यूज़ करते हैं, आप यहाँ पे टाइमर को स्टार्ट या फिर पॉज करते हैं तो आप जो है यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में भी इसका एक्सेस कर पाएंगे। आप यहाँ से लाइव एक्टिविटीज़ के ज़रिए प्ले और पॉज कर सकते हैं और यहाँ से हटा भी सकते हैं, इसे कैंसिल कर सकते हैं और ये यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो एप्पल ने यहाँ पे इसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के लिए भी इनेबल कर दिया। आप अगर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं तो वो भी आप जो है यहाँ पे अपने नोटिफिकेशन पैनल पे उसको एक्सेस कर पाएंगे। अगर आपने यहाँ से बैक कर दिया है और उसके बाद आपकी जो एक्टिविटी है वो यहाँ पे दिखती रहेगी, टाइमर वगैरह आपका यहाँ पे चलता रहेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों ये बात करते हैं नेक्स्ट फीचर के बारे में जो कि एप्पल ने यहाँ पे iOS 16.1 में ऐड किया है। तो वो एक नया फीचर है जो कि iCloud photo library sharing का आपको यहाँ पे ऑप्शन देता है, जिसकी हेल्प से आप जो है अपने फैमिली मेम्बर्स को अपनी फ़ोटोज़ जो है शेयर कर पाएंगे। तो इन डेप्थ में आप लोगों को समझा देता हूँ कि आप जो है जब यहाँ पे अपने iCloud account में जाएंगे, iCloud को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप जो है फ़ोटो को शेयर कर सकते हैं iCloud के ज़रिए अपने फैमिली मेम्बर को, जिन जिन मेंबर को आपने अपने फ़ोन में ऐड किया है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप कहीं घूमने गए हैं, आउटिंग पे गए हैं, तो आप जो भी फ़ोटोज़ कैमरे से क्लिक करते हैं वो सारी जो है आपकी iCloud में सेव हो जाएंगी और वहाँ से जो भी आपने डिवाइसेस ऐड किए होंगे अपनी मम्मी के, पापा के या फिर भाई बहनों के, तो उनकी डिवाइसेस में भी ये फ़ोटोज़ चली जाएंगी। तो मैं नहीं चाहता कि जो है मेरी जो पर्सनल फ़ोटोज़ हैं वो मैं अपनी फैमिली के साथ शेयर करूँ। तो ये जो है काफ़ी अलग फीचर है। अगर आपने धोखे से कोई भी फ़ोटो ऐसी है जो आपने जो है शेयरिंग पे डाल दी तो ये सारे आपके फैमिली मेम्बर के पास पहुंच जाएगी। तो मुझे नहीं लगता है ये कुछ ज़्यादा जो है लोग यूज़ करेंगे इस फीचर का, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है। लेकिन एक यहाँ पे प्रॉब्लम है कि अगर आप जो है यहाँ पे फाइव जी बी वाला स्टोरेज यूज़ करते हैं iCloud का, तो आप यहाँ पे इसे सेटअप नहीं कर पाएंगे। आपका जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे फुल दिखाएगा, जैसा कि मेरे में दिखा रहा है। और आप अगर जो है पचास जी बी का बैकअप लेकर रखते हैं iCloud में, जो कि काफ़ी कम लोग करते होंगे, तभी आप जो है इसे यूज़ कर पाएंगे। एक अच्छा फीचर है ये भी, जिससे जो है आप अगर कहीं आउटिंग पे गए या घूमने गए हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स को, जो भी आपने फैमिली मेम्बर्स को अपने आईफोन में आई क्लाउड पे ऐड किया होगा, उनके पास डायरेक्टली ये फ़ोटोज़ जो है सेंड हो जाएंगी। और वहाँ पे सेंड होने के बाद वो लोग भी यहाँ पे देख पाएंगे, आपको बार बार यहाँ पे सेंड नहीं करना पड़ेगा, ये सारी फ़ोटोज़ जो है ऑटोमेटिकली शेयर हो जाएंगी। और यहाँ पे आप जो भी कैमरे से फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एक आइकन बन के आ जाएगा जो है फैमिली शेयरिंग का। जब आप जो है फैमिली शेयरिंग वहाँ पे इनेबल कर देंगे तो यहाँ पे आप जो है एक आइकन बन के आ जाएगा। जब आपको फ़ोटोज़ क्लिक करनी है, शेयर करनी है, तो आप यहाँ पे उस आइकन पे क्लिक कर दें, वो येलो हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपकी सारी फ़ोटोज़ जो कैमरे से खींची हैं वो सारी आपके फैमिली मेम्बर्स में जिनको भी आपने ऐड किया है, भाई का फ़ोन हो या फिर मम्मी का फ़ोन हो या पापा का फ़ोन हो, किसी भी फ़ोन जिसने आपने ऐड किया होगा जो डिवाइस, उस डिवाइस में फ़ोटो शेयर हो जाएंगी। दोस्तों यहाँ पे दूसरे एक और फीचर के बारे में बात करते हैं जो कि एप्पल ने यहाँ पे ऐड किया है अपने iOS 16.1 में, लेकिन ये हम लोगों को किसी भी काम का नहीं है, ये वॉलेट से रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पे इंडिया में आप जानते हैं वॉलेट पे आप जो है ज़्यादा यूज़ कर नहीं पाते हैं, ना ही यहाँ पे एप्पल पे चलता है और ना ही जो है यहाँ पे आप कार्ड्स को अपने सेव कर पाएंगे। ये उन लोगों के लिए अच्छी चीज़ है जो लोग यहाँ पे वॉलेट एप्लीकेशन का अच्छे से यूज़ करते हैं फ़ॉरेन वगैरह में। तो यहाँ पे एप्पल ने एक नई चीज़ ऐड की है कि अब यहाँ पे आप जो है अपनी होम कीज़ और जो है कार वगैरह की कीज़ यहाँ पे सेव कर पाएंगे। मैं डिजिटल कीज़ की बात कर रहा हूँ जो कि आप वॉलेट एप्लीकेशन में सेव कर पाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है उन लोगों के लिए जो वॉलेट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं। इंडिया में तो यहाँ पे कोई भी इसे ज़्यादातर यूज़ नहीं करता होगा। यहाँ पे सिर्फ आपको जो है छोटे मोटे पासेस और जो है मूवी टिकट्स वगैरह यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो, सिर्फ बस इसी के काम आता है। दोस्तों ये थे iOS 16.1 के कुछ फीचर्स जो एप्पल ने नए यहाँ पे ऐड किए हैं और कुछ पुराने यहाँ पर लेकर के आया अपने ओल्ड फ़ोन्स के लिए। मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश करी, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.